अलो स्लाम अलेकूम जैसे कि आप सब लोग जानते है कि कल कोकन में एक बहुत बड़ा हाथसा हुआ पोलादपूर के नजदीक एक रिक्षा और ट्रक के बीच में एक्सिडेंट हुआ कि कल हम लोग वीडियो अपलोड करी रहे थे शूट किये उसके बाद अपलोड करी रहे थे कि हमारे पॉलादपूर में मेरे मामो की लड़के का फोन आया आयस एक रिक्षा है जिसका ड्रावर गोरे गाउस है पहले लडकियों का पता नहीं था को उनकों थे अंदर उसने बताए कि आइस इस रिक्षा ड्रीवर उसका लाइसन शायद उनको मिला पहले वो रिक्षा ड्रावर की ही जो हुए थे उनकी वहापे उनकी शिनाक्त वो चीज ये उसने फोन करके पता है कि या इस ऐसा है और चारो इंतिकाल हो गए है क्योंकि हादसा बहुत जबरस हुआ था वो ट्रक पूरा रिक्षा के उपर गिर गया था तो ये बहुत दर्दनाक चीज हुए उनके साथ तो हम लोगों ने वीडियो अपलोड नहीं की और म क्योंकि हम लोग भी बहुत शॉप में हैं ये बहुत बड़ा हाथसा हुआ और मेरे एक दोस्त ने बताए कि ये जो लड़किया जो इंतिकाल हुआ हुए उनका वो बहुत ही काबिल और टैलेंटिड लड़किया थी और अपनी फैमिली के लिए कुछ करना चाहती थी उनके जो रिक्षा वाले थे वो भी हर वक्त उनके साथ ही रहती जब ये उनको जाना होता था यही रिक्षा रहती थी और इसे उसने बताया क्योंकि उनको एल्प करते थे जाने के लिए आने के लिए और बहुत महिनत कर रहे थे वो लोग भी तो मैं चाहता हूँ कि आप लोग ज्यादर से जड़ा दुझा करे कि मर्हुम को अनकी गुनाओं को माफ करे और जन्नत में आला से आला माकाम उनको आता करे और उनके घरवालों को सबर अता करे, क्योंकि छोटी बात नहीं है यह, माबाप जो भी रिस्टेदार, नो के पारेंट से रहते हैं। वो अपना सब अपर मतामित तो है, तो फिर मैंनत, आपनी नीन, अपने शोग, सब पीछे राकर अपने बच़ा को बढाते हैं, उसका बढ़ार करते हैं, उनके घरवालों के उपर उनके रिष्टतारों के उपर क्या भीद रही होंगी क्योंकि जैसे मैंने आपको बताए कि यह उनका शायद फाइनल येर था अपने पूरे होने वाले थे और मतलब क्योंकि एक उम्मीद लगी होती है अपने बच्चों से कि मैंने इसके उपर इतनी महिनत किये है एकने सालों से हम लोग उसको पढ़ा रहे तो एक वक्त आएगा कि इससे हासिल कुछ ने कुछ हासिल होगा नाम कमाएंगे ये लोग हमारी इज़त बढ़ेंगी कि या बेटिया इतनी पड़ी ये एससी जॉब पर लगी है तो उन लोगों को एक उमीद रहती है और फिर यह इसी चीजी हो जाए तो फिर वो आदमी तूट जाते है पूरी तरह से तो अल्ला उनके घरवारों को सबर अता करे और आप लोग जल से जादा से जादा दूआ करे उनके लिए और जब भी आपको बाहर जाना हो कोई काम हो अच्छा हो बुरा हो कोई काम हो थोड़ा सा सत्का निकाल के जाए घर से और माबाप को माबाप की बद्वा लेकर कहीं भी नहीं जाए माबाप के माबाप को bata के निकले घरसे माबाप को समझा के जो भी काम रहेगे उनको बता के निकले और उनकी रजासे निकले क्योंकि अगर माबाप को आप ठेस पौज़ा के कही भी निकल रहे हो या फिर कोई काम करे हो तो उसमें बरकत भी नहीं है और कामया भी नहीं मिलेगी कि अल्ला राजी नहीं होता है उस चीज से तो जब भी कोई घर से निकलोगी तो ये दो चीजे जरूर करना कि माबाप को बता के निकलो उनकी दुआये लेके निकलो सतका जरूर निकाल के घर से निकले और उनके लिए दुआ करो इंशाल्ला एक चार-पाश दिन के बाद वीडियो आएंगी इंशाल्ला क्योंकि हम लोग भी बहुत शौक में हैं ये हदसे से तो इंशाल्ला चार-पाश दिन के बाद वीडियो डालेंगे इंशाल्ला इसलाम आदेकों